यह रही है उद्धर पहाड़ी इसे वेली ओफ फ्लावर भी कहा जाता है लेकिन फ्लावर अभी नहीं है तो गाइस हम लग यहां पर सेरिंग बेसिस पर आये पर यहां पर प्रोब्लम हो गई गाड़ी उद्धर लगा हुआ है यहां पे यह वाली गाड़ी और उपर में उधर का दिखे सामने का इधर भी दोनों तरप एकदम कितना मस्त लग रहे है और यह भाई फिर एड़ी हो गया है और पीछे और एक हीरो तो अभी हम लग विकलेंगे यूंथांग बेली के लिए आज का ब्लोग में आप लोग को यूंथांग बेली का ट्रिक दूगा तो प्लीज वीडियो को पूरा जैनी देखेगा तो चलिए चलतो हमें यूंथांग बेली जो की समुद्र तल से लगभग साड़े 5000 मेटर के उचाई पर इस्थित है यह सिक्किम के उत्तर में इस्थित है जो की लाचुंग से लगभग 25 किलो मेटर दूर है यहां मार्च से जून के बीच में आने से आपको फूल देखने को मिल जाएगा लेकिन हम यहां जन्वरी में आये थे तो हमें यहां कोई भी फूल देखने को नहीं मिला लेकिन चारों तरब का मौसम पूरा सुभावना था तो गाइस हम लोग अभी है यूम थांग भेली में और यहां पर ऊईसे तो स्नुफोल हुआ है रात में लेकिन बहुत थोड़ी कम देख सकते हैं अपलों यहां पर इधर कुछ कुछ यह बस थोड़ी बहुत ही है और अभी हम लोग गूम रहे हैं चारों तरफ का नजारा एक बार देख लिए यह रही है उद्धर पहाड़ी इसे भेली ओफ फ्लावर भी खा जाता है लेकिन फ्लावर अभी नहीं है और उपर में इधर यह पहाड़ी क्या लग रहा है भाई बहुत ही कुछ रहा है अभी चलते हैं वहां पर थोड़ी सी वर्फ जमी हुई है अगर देखते हैं सामने से और ठंड यहां पर उतनी ज्यादा नहीं है जितना की वहां यह गुरूडउंग मार लेक में थिया उतने उत्से थोड़ी कम है यहां पर यहां तो भाई वर्फ जमी हुई है पूरी बर्फ जमीन हुए है अधर भी आगे भी है उधर चारो कर दो को नहीं दो है कम कम हम लोग यहां पर सेरिंग बेसिस पर आपना पर यहां पर प्रोब्लेम हो गई हम लोग चार कोई को तो जीरो पॉइंट जाने का महन है लेकिन दो कपल दो कपल ग्रूप है उन लोगों को जीरो पॉइंट जाना नहीं है ठंट के वज़े से फिर यही कि ग्रूप में आने से ही प्रोब्लेम होता है कि कि किसी को जाने का महन होता है नहीं कि देखने का मन होता है तो फिर आपको भी जो देखने का मन है वो आप नहीं देख सकते वजह सा प्राइवेत इसे रहता है तो ओजी है थो थो बहुत तो भाई अहां का घूमना फिर नहोगया अभी निकलते यहां से आगे थोड़ा सा जादे इसनों है वहां पर गाड़ी को रुकवाएंगा यहां से निकलते हैं अभी यहां बहुत जेर घूम लिए इंजोई कर लिए मस्ती कर लिए अब चलते हैं आगे कर दो कि कि